हेलो, कैसे हो दोस्तों? मैं आपका दोस्त जुगल किशोर स्वामी आपके बीच में उपस्थित हूँ। आज हम इस वीडियो के अंदर एक्सरसाइज 6.2 है वो कंप्लीट करेंगे। तो अपने चार क्वेश्चन कर लिए थे, तो अब हम इसमें पांचवा क्वेश्चन करेंगे। जो हम कक्षा नाइन्थ का सिलेबस कर रहे हैं उसमें 6.2 एक्सरसाइज का पांचवा क्वेश्चन है, नाइन्थ क्लास, और अपनी एक्सरसाइज है दोस्तों 6.2 का क्वेश्चन नंबर फाइव है। उसमें एक आकृति दे रखी है 6.32, जिसमें ए बी और सी डी है वो दो पैरेलल दे रखा है। इस प्रकार की एक आकृति है, इसमें ए बी और सी डी, सी डी है वो पैरेलल दे रखा है, और यहाँ कोई बिंदु पी है, यहाँ बिंदु क्यू है, यहाँ बिंदु कोई आर है। पी क्यू आर एक ट्राइएंगल है, उसमें ये एंगल वाई डिग्री दे रखा है, ये एंगल 50 डिग्री दे रखा है, ये एंगल एक्स डिग्री दे रखा है, और इसमें एक एंगल बहिष्कोण का मान दे रखा है 127 डिग्री। और अपने से क्या पूछ रहा है कि एक्स वाई की वैल्यू ज्ञात करनी है। हम कैसे एक्स वाई की वैल्यू ज्ञात करेंगे इनके बारे में हम डिटेल से पढ़ेंगे। तो हमने जो स्टार्टिंग का फर्स्ट वीडियो है उसमें हम बता चुके हैं कि किसी भी त्रिभुज के अंतःकोणों का योग है वो 180 डिग्री क्यों होता है, तो उसके बारे में हम पढ़ेंगे। देखो यहाँ पर ये एंगल, ये दोनों पैरेलल लाइन दे रखी है, ए बी पैरेलल है सी डी के, यानी ए बी और सी डी क्या है, पैरेलल है। पैरेलल का मतलब क्या होता है कि ये दोनों समांतर रेखाएं हैं। अगर ये दोनों समांतर रेखाएं हैं तो पी क्यू इसमें तिर्यक रेखा से काट रही है। तिर्यक रेखा का मतलब क्या होता है, दो लाइनें अगर समांतर हो ऐसे और तीसरी लाइन अगर तिरछी काटे तो वो तिर्यक लाइन काटती है। तो ये अगर समांतर है तो पी क्यू इसको तिर-, तिर्यक काटती है, तो ये 50 डिग्री है तो ये एक्स डिग्री है, ये दोनों बराबर है। X degree is equal to कितने डिग्री आ गया, 50 डिग्री। अब क्यों आया इसका भी रीजन देना पड़ेगा, क्योंकि ये है एकांतर कोण। एकांतर कोण, एकांतर कोण को ऐसे भी पहचान सकते हैं कि जेड क्या कर दी है। अगर यहाँ से ये शेप अलग बनाए तो ये देखो ऐसे बन रही है, नहीं बन रही है, ये कोण 50 डिग्री है तो ये कोण है वो एक्स डिग्री है। तो ये भी एक जेड की शेप बन रही है, तो ये कौन से कोण आ गया, एकांतर कोण आ गया। अपने पास एक्स की वैल्यू आ गई, अब अगर x की वैल्यू आ गई, y का मान अगर डायरेक्ट निकालना चाहते हैं तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि किसी भी ट्रायंगल, कोई भी ट्रायंगल ले लेना, उसके बहिष्कोण का मान है वो अंतराभिमुख कोणों के योग के बराबर है। यानी इस कोण का मान कितना है, 127 डिग्री है। बहिष्कोण कोण बराबर अंतराभिमुख कोण, कोणों का योग, यानी योग होता है तो यानी इस कोण का है वो इस कोणों के योग के बराबर होता है, इस कोण का मान है वो इन कोण दोनों कोणों के योग के बराबर होता है। तो 127 डिग्री है वो किसके बराबर है, x प्लस वाई दोनों के बराबर है। तो x का मान हमने निकाल दिया, तो x का मान कितना निकाला, 127 डिग्री, सॉरी x का मान हमने निकाला है 50 डिग्री, और ये भाई इस कोण का मान 127 डिग्री अपने को दिया हुआ है। अपने को y की वैल्यू ज्ञात करनी है। अब इसको 50 डिग्री को इंटरचेंज कर देते हैं, एक सौ सत्ताईस minus fifty is equal to angle Y. इसमें से 50 घटाओगे यानी 7 में से 0 घटाओगे तो यहाँ कितना आ जाएगा 0, 12 में से यहाँ 5 घटाओगे तो कितना आ जाएगा 77। तो ये कितना आ गया y डिग्री, यानी x और y का मान आ गया। फिर दोस्तों अपने एक तरीके से और भी कर सकते हैं, वो तरीका मैं डायरेक्ट बता रहा हूँ। ये कोण और ये कोण कितने डिग्री का होता है, ये कोण 50 डिग्री का आ गया, ठीक है। ये कोण और ये कोण रेखिक युग्म का कोण बनता है। रेखिक युग्म का कोण होता है वो 180 डिग्री का होता है, लीनियर पेयर एंगल होता है। यानी 180 में से कितने घटा देंगे, 127 घटा देंगे, यहाँ से आ जाएगा कितना, 3 आ जाएगा, यहाँ कितना है 6, यानी ये कितने डिग्री आ गया, तिरपन डिग्री आ गया, यानी ये तिरपन डिग्री है। और ये कितने डिग्री है दोस्तों, 50 डिग्री है। एक त्रिभुज होता है उनके अंतःकोणों का योग 180 डिग्री होता है, तो एक 50 डिग्री आ गया, एक तिरपन डिग्री आ गया और एक वाई डिग्री आ गया, बराबर कितना आ गया 180, क्योंकि त्रिभुज के अंतःकोणों का योग होता है वो कितना होता है 180 डिग्री होता है। इन दोनों का योग करें तो 103 डिग्री आ गया, प्लस का क्या आ गया वाई बराबर कितना आ गया 180, angle y is equal to 180 minus कितना आ गया 103 डिग्री आ गया। एंगल वाई यानी 180 में से 103 निकालेंगे तो कितने डिग्री आ गया, 77 डिग्री आ गया। ये एंगल वाई की वैल्यू आ गई दोस्तों। ये अपना क्वेश्चन नंबर 5 है वो किया है हमने, जो अपना एक्सरसाइज 6.2 का है। अब इसके अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो आप ले सकते हो। इसके बाद हम इसका लास्ट क्वेश्चन करेंगे जो 6.2 का है, जो क्वेश्चन नंबर क्या है 6 है। अगर ये आपको समझ में नहीं आया तो इसको वीडियो को वापस रिपीट करके देख सकते हो दोस्तों।
तो आगे देखिए, ये बोला गया है पी क्यू और आर एस दो दर्पण हैं। पी क्यू और आर एस है, पी क्यू आर एस है, वो एक दो दर्पण है और इन दर्पणों को इस प्रकार रखा गया है आमने सामने, यानी ये दोनों क्या है, समांतर रखे गए हैं। पी क्यू समांतर है किसके, आर एस, ये अपने को दिया हुआ है। इससे कोई एक आपतन किरण निकल रही है, उसका ऐसे निकल रही है, यहां से ए और बी एक किरण निकल रही है, वो किरण यहां से टकराती है और वापस इस पे आपतित होती है। यहाँ ए बी है तो ये क्या है, सी डी है। तो अपने को ये एंगल अपने को ये सिद्ध करना है, ये तो अपने को दिया है, और सिद्ध क्या करना है, सिद्ध ये करना है कि ए बी पैरेलल है किसके, सी डी के। ये बात सिद्ध करनी है। ए बी और सी डी को समांतर है वो सिद्ध करनी है। किस प्रकार सिद्ध करेंगे, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन वापस सुन लीजिए क्या दिया हुआ है। पी क्यू और आर एस दो मिरर दिए हुए हैं जो दोनों के हैं पैरेलल, यानी दोनों समांतर रखे हुए हैं। यहाँ से ए बी कोई आपतित किरण है, वो बी सी परावर्तित किरण है, फिर वो वापस क्या हो जाता है, परावर्तन हो जाता है। अगर परावर्तन होता है तो यहाँ से कोई किरण ऐसे आएगी, वो अभिलंब का काम करेंगी। ये अभिलंब, यहाँ पे प्रकाश, यहाँ से लिखेंगे प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का परावर्तन। अगर इस एंगल का नाम अब अगर अपने वन देते हैं तो इसका टू दे दो, इसका थ्री दे दो और इसका क्या दे दो, फोर दे दो। प्रकाश के परावर्तन के नियम से एंगल आई है, एंगल वन है वो एंगल टू के बराबर है और एंगल थ्री है वो एंगल फोर के बराबर है। क्यों बराबर है? क्योंकि प्रकाश के परावर्तन के नियम से। <clears throat> उसके बाद दोस्तों अगर इसका नाम एस दे दिया जाए, इसका नाम टी दे दिया जाए, तो ये क्या आ गया, बी एस, बी एस लंब है किस पे, पी क्यू पर। अब लंब क्यों है? क्योंकि बी एस है वो एक अभिलंब का कार्य करेगा, यानी अपने प्रकाश के परावर्तन के नियम में ये पढ़ते हैं कि जब कोई प्रकाश की किरण आपतित होती है तो वो उसी माध्यम में वापस परावर्तित होती है, तो अभिलंब होता है ना, वो ऐसे आता है इनके मध्य, और यहाँ से आपतित किरण के साथ जो कोण बनता है वो तो क्या बनता है, आपतन कोण, और परावर्तित किरण के साथ जो कोण बनता है वो परावर्तन कोण, और ये अभिलंब का कार्य करता है, यानी ये यहाँ नब्बे डिग्री का कोण बनाता है।
तो ये लिखा है हमने बी एस लंब है किस पे, पी क्यू पर, और सी टी लंब है, सी टी लंब है किस पे, आर एस पे। ये बात अपने को प्रकाश के परावर्तन से प्राप्त हुई है, प्रकाश के परावर्तन से। अगर ये बात अपने को प्राप्त हो गई तो ये भी यहाँ 90 डिग्री का कोण बना रहा है और ये भी यहाँ 90 डिग्री का कोण बना रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि बी एस है वो पैरेलल है किसके, सी टी के। कैसे पता चला? क्योंकि ये यहाँ 90 डिग्री का कोण बना रहा है और ये दोनों पैरेलल है, तो यहाँ पे जाएगा, आगे जाएगा तो ये यहाँ पे भी 90 डिग्री का कोण बनाएगा। अगर ये 90 डिग्री का कोण बनाएगा तो ये कोण और ये कोण कितने डिग्री का बनेगा, 90 डिग्री का। क्यों? क्योंकि दो समांतर रेखाओं के क्रमागत अंतः कोणों का योग होता है वो 180 डिग्री होता है। तो यहाँ पर अपने को दो मिरर दिए हुए हैं, वो पैरेलल दिए हुए हैं। इस यहाँ ये कोण 90 डिग्री का बना है, ये कोण 90 डिग्री का बन गया, तो दो समांतर रेखाओं के क्रमागत अंतः कोणों का योग 90 180 डिग्री होता है। ये 90 आ गया तो ये भी कितना आ गया 90। ये हमने पहले ही सिद्ध कर चुका था 90। ये 90 है तो ये भी 90 है, इसका मतलब ये और ये क्या है, दोनों समांतर हैं। तो ये दोनों समांतर है तो इसमें क्या होता है कि एंगल 2 और एंगल 3 है वो क्या आ जाएंगे, इक्वल आ जाएंगे। एंगल 2 is equal to क्या आ गया, एंगल 3 आ गया। कैसे आ गए ये, क्या आ गए, एकांतर कोण आ गए। ये लो हमने लिख दिया कौन से कोण आ गए, एकांतर कोण आ गए। ठीक है, अब अपने को जो चीज सिद्ध करनी है वो यहां पे लिखेंगे दोस्तों। किस प्रकार लिखेंगे, देखो ए बी सी, यहां लिखेंगे ए बी सी। देखो ये ए है, ये बी है, ये सी है। यहां अगर इस पूरे एंगल को देखा जाए तो ये दो भागों में डिवाइड है, एंगल 1 प्लस एंगल 2 में डिवाइड। ये बात समझ में आ गई। ये इक्वेशन दे दी हमने एक। एंगल 2 है वो एंगल है, वो एंगल 1 और 2 क्या है, इक्वल है। ये बात प्रकाश के परावर्तन से इक्वेशन ए में हमने पहले ही सिद्ध कर चुके हैं। तो यहां से देखो A B C is equal to angle 1 की जगह क्या रख सकते हैं, 2 रख सकते हैं यहाँ इक्वेशन ए से। तो ये आ गया 2 प्लस 2 और ये आ गया इक्वेशन ए से। तो angle A B C is equal to क्या आ गया, 2 2 आ गया। ये इक्वेशन क्या आ गई, सेकंड आ गई। इसी प्रकार यहां से इसको मिटो रहा हूं क्योंकि ये चीज तो अपने को दी हुई है, फिर जगह नहीं बचेगी अपने पास। फिर यहां से देखो अगर बी सी डी देखे जाए, angle B C D is equal to angle three plus angle क्या आगे? फोर आगे। एंगल थ्री और फोर मिलकर क्या बनता है? बी सी डी बनता है। तो B C D is equal to angle three के इक्वल एंगल फोर है, कहाँ से? इक्वेशन ए से। तो थ्री की जगह तो थ्री आ गया, फोर की जगह क्या रख दे हमें? थ्री रख दे। ये कहाँ से रखा है? इक्वेशन ए से रखा है। यहाँ देखो फोर इज इक्वल टू क्या है? थ्री। तो B C D is equal to कितना आ गया? टू रूट ए थ्री आ गया। ये दोस्तों अपना क्वेश्चन क्या आ गया? थ्री आ गया। ये इक्वेशन क्या आ गई? थ्री आ गया। इक्वेशन थ्री what equation three यानी इक्वेशन नंबर टू और इक्वेशन नंबर थ्री को हम इक्वेशन नंबर वन में रखेंगे, क्योंकि यहाँ क्या है, दो से गुणा करके रख सकते हैं, नहीं रख सकते। भी दो और तीन बराबर हैं, तो अगर इक्वेशन इसको अगर अपने दो से गुणा करके रखे कि ये लो दो से, अगर दो से अगर इसको गुणा कर दे तो ये दो से इक्वेशन फर्स्ट दे दिया, दो से गुणा करने पर, अगर दो से गुणा करने पर तो इक्वेशन फर्स्ट के अंदर इक्वेशन दो यानी समीकरण दो तथा तीन का मान है वो समीकरण फर्स्ट में रखेंगे। समीकरण फर्स्ट में टू रूट टू का मान ये है, देखो क्या है इक्वेशन फर्स्ट में इक्वेशन सेकंड तथा थर्ड का मान रखने पर, तो यहाँ टू रूट टू का मान कितना है? एंगल ए बी सी बराबर। फिर यहाँ टू रूट थ्री का मान क्या है? बी सी डी। अगर ये एंगल बराबर आ गया, यानी ये कह रहा है कि ये कोण और ये कोण क्या आ गए? बराबर आ गए, ये कोण और ये कोण बराबर आ गए, तो ये कौन से कोण हो गए? एकांतर कोण हो गए। अगर ये एकांतर कोण है तो हम यहाँ डायरेक्ट लिख सकते हैं बी सी समांतर है किसके? सी डी के। हमने इतना काम क्यों किया? क्योंकि हमने ये बताने के लिए कि ये पूरा एंगल है वो इस एंगल के बराबर है, और ये बराबर तभी होते हैं जब एकांतर कोण बनते हैं, और ये दोनों बराबर हैं, ये दोनों बराबर है तो ये ए बी है वो सी डी के क्या है? पैरेलल है। तो दोस्तों अपना ये क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इसके साथ ही अपनी एक्सरसाइज छः पॉइंट दो है वो कंप्लीट हो गई है। आज की कथा को हम यहीं समाप्त करते हैं, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।